ये बातें मान लो नहीं तो जीवन भर दुखी रहोगे। जहाँ कद्र नहीं हो वहाँ जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो आपकी नहीं सुनता ऐसे इंसान को समझाना मत, जो आपके सच बोलने से रूठ जाए, ऐसे व्यक्ति को मनाना मत, जो आपकी नज़रों से गिर जाए, उसे उठाना मत। जीवन में तकलीफें आए, दुख आए, घबराना मत। मौसम की तरह जो दोस्त बदले ऐसे लोगों को दोस्त बनाना मत। हमेशा हैप्पी रहा करो, क्योंकि आपके रोने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। जिंदगी में कुछ सीखो या ना सीखो, लेकिन लोगों को पहचानना जरूर सीखो, क्योंकि लोग जैसे दिखते हैं वैसे होते नहीं हैं। संसार में केवल मनुष्य ही एकमात्र ऐसा प्राणी है जिसका जहर उसके दांतों में नहीं बल्कि बातों में होता है। सुबह सात बजे के पहले ये सात चीजें जरूर कर लेना। नंबर वन, सुबह सबसे पहले खाली पेट पानी पिए। नंबर टू, जितना हो सके अपने मोबाइल से दूर रहें। नंबर थ्री, कम से कम 20 मिनट तक एक्सरसाइज ज़रूर करें। नंबर फोर, कम से कम 20 मिनट मेडिटेशन करें। नंबर फाइव, कम से कम 20 मिनट तक कुछ ऐसा पढ़े जो आपको उत्साहित करे। नंबर सिक्स, दिन के लिए एक लक्ष्य निर्धारित करें और उसके अनुसार काम करने की योजना बनाएं। नंबर सेवन, इतना करने के बाद नहाकर ब्रेकफास्ट करें। अब आप तैयार हैं बेहतरीन दिन की शुरुआत करने के लिए। दोस्तों, ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे प्रोफाइल को फॉलो करें।
सात स्थिति जहां आपको चुप रहना चाहिए। वन, क्रोध की आग में चुप रहो। टू, अगर आपके शब्द किसी को ठेस पहुंचा सकते हैं तो चुप रहें। थ्री, यदि आपके शब्द किसी मित्रता को नष्ट कर सकते हैं तो चुप रहें। फोर, अगर आप चिल्लाए बिना बात नहीं कर सकते तो चुप रहें। फाइव, अगर आप पूरी कहानी नहीं जानते हैं तो चुप रहें। सिक्स, जब आप बहुत अधिक भावुक महसूस करें तो चुप रहें। सेवन, अगर आपको नहीं पता कि क्या बोलना है तो चुप रहें। ऐसी ही और वीडियो के लिए चांद मोहम्मद को फॉलो करना ना भूलें। अगर महिलाओं के बारे में यह तीन बातें आपको पता हैं तो आपका जीवन सुख में बीतेगा। नंबर एक, शरीर से सुंदर दिखने वाली महिला आपको केवल एक रात खुशी दे सकती है, लेकिन हृदय से सुंदर होने वाली महिला आपको जिंदगी भर सुख देती है। इसलिए हृदय से सुंदर होने वाली के साथ विवाह करना ज्यादा अच्छा होगा। नंबर दो, जिस स्त्री के कई पुरुषों से संबंध होते हैं या जिस स्त्री का चरित्र अच्छा नहीं होता, उसके लिए उसका पति सबसे अग्रणी शत्रु है, क्योंकि पत्नी गलत कार्यों में लिप्त होती है, वो रोका टोक करने वाले पति को अपना दुश्मन समझने लगती है। नंबर तीन, यदि पत्नी बहुत लालची है और दिन प्रतिदिन कोई ना कोई मांग करती रहती है, ऐसे में यदि पति पत्नी को फिजूल खर्ची से रोके या पति किसी अन्य सज्जन को धन दे, तो पत्नी के लिए पति शत्रु के समान हो जाता है और वह अपने लालच के लिए घर में क्लेश तक करने में नहीं हिचकती। यहां तक कि ऐसी महिला किसी भी प्रकार का दान पुण्य नहीं करती है। ऐसी ही वीडियो के लिए फॉलो करें।
g20 क्या है और इसका उद्देश्य क्या है? वर्ष 1999 में g20 की स्थापना की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय स्थिरता को बढ़ावा देने से संबंधित नीति पर चर्चा करना है। भारत इसका संस्थापक सदस्य भी है।
g20 की अध्यक्षता भारत के लिए अमृतकाल की शुरुआत का भी प्रतीक माना जाता है। g20 में कौन से देश आते हैं? तो चलिए आपको बताते हैं इस g20 का पूरा शेड्यूल और इससे जुड़ी जानकारी। कौन से देश हैं g20 के सदस्य? भारत, अमेरिका, चीन, रूस, Brazil, Canada, Argentina, Australia, France, Germany, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Korea गणराज्य, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की, यूके एवं यूरोपीय संघ शामिल हैं। g20 का क्या काम है? ग्रुप ऑफ ट्वेंटी g20 अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग का प्रमुख मंच है। ये सभी प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक मुद्दों पर वैश्विक संरचना और अधिशासन निर्धारित करने तथा उसे मजबूत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। भारत 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक g20 की अध्यक्षता करेगा। भारत में g20 कहाँ आयोजित किया जाता है? अब सभी भाग लेने वाले देशों के प्रतिनिधि 9 और 10 सितंबर 2023 को प्रगति मैदान में g20 शिखर सम्मेलन 2023 अनुसूची के अनुसार मिलेंगे, जिसका हाल ही में पुनर्निर्माण के बाद पीएम मोदी ने उद्घाटन किया था। g20 कैसे काम करता है? g20 या 20 का समूह एक अंतर सरकारी मंच है जिसमें 19 देश और यूरोपीय संघ ईयू शामिल हैं। यह वैश्विक अर्थव्यवस्था से संबंधित प्रमुख मुद्दों जैसे अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय स्थिरता, जलवायु परिवर्तन शमन और सतत विकास को संबोधित करने के लिए काम करता है। g20 में कुल कितने देश हैं? g20 ग्रुप में 19 देश अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम और अमेरिका शामिल हैं।